जय हिंद दोस्तों, जैसा सवेरे मैंने आपको News में बताया था, सर्कुलर नंबर 666 जारी हो गया है और लोगों को आप बेसिक पेंशन की बढ़ोतरी भी लगभग पता चल गया है। अब लोग सोच रहे हैं कि आगे क्या होने वाला है और इसमें किसी ने एक एक्सेल पे मुझे Table भेजी है, एक्स ग्रुप और वाई ग्रुप। ये एक्सेल की Table है, मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। इसको जरूर आप डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, अपना समझ सकते हैं कि मेरी बेसिक पेंशन में कितनी बढ़ोतरी हुई है और कितना डिफरेंस है और बाकी आगे इसमें क्या-क्या चीज दी है, ये मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। ये नई Table किसी ने बनाई है जो कल बनाई है, यानी OROP के हिसाब से ये Table, जो पीसीडीए के हिसाब से ये Table बनाई है। इसमें सिपाही का दिया हुआ है 15 से आपकी सर्विस आपकी 15 साल है, एक्स ग्रुप और वाई ग्रुप दो दिए हैं। इसमें मान लो वाई ग्रुप में 15 साल सिपाही है, उसकी 17,130 थी आपके OROP 1 में, और फिर OROP 2 में आपकी अठारह हज़ार आठ सौ संतानवे, सोलह सौ सतहत्तर का आपको गैप है और 22 दिसंबर तक आपका एरियर कितना बन रहा है ये लिखा है, और पहला इंस्टॉलमेंट आपको कितना मिलने वाला है। यानी बिल्कुल दोस्तों इसको समझिए, जानिए, करेक्ट है बिल्कुल। आ, मेरे हिसाब से मैंने इसको पढ़ा है। 15 साल सर्विस से लगा के साढ़े पंद्रह, सोलह, साढ़े सोलह, सत्रह, साढ़े सत्रह, अठारह, यानी एक सिपाही की वाई ग्रुप की भी है, एक्स ग्रुप की है। OROP 1 में आपको कितना था, OROP 2 में आपको कितना हुआ, डिफरेंस कितना हुआ, 22 दिसंबर तक आपका एरियर कितना बनेगा और पहला इंस्टॉलमेंट जो आपको अभी मिलने वाला है वो आपको कितना बनेगा। दोस्तों ये इसमें दिया है, सिपाही का दिया है, फिर नायक का दिया है। नायक का आपने देख सकते हो इक्कीस हजार पाँच सौ, एक एक्स ग्रुप की नहीं मैं बात करूंगा, मैं नीचे या वाई ग्रुप की बात करूंगा। अठारह हजार चार सौ सत्ताईस, बीस हजार एक सौ सात हुआ 15 साल वाले का, 1680 का फायदा हुआ, सत्तर हजार पाँच सौ साठ आपका एरियर बना और सत्रह हजार छह सौ चार आपकी पहली किस्त होगी, ये 15 साल वाला है। यदि आप 20 और 22 की साथ जाते हो तो उनका एरियर उससे ज़्यादा बन रहा है, करीब 1,18,000 बन रहा है। यानी सर्विस का भी इसमें क्राइटेरिया दिया है, ग्रुप का भी क्राइटेरिया दिया है, और इसी तरह हवलदार का है OROP 1, OROP 2, difference और 22 दिसंबर तक और इंस्टॉलमेंट पहला कितना मिलेगा। इसके बाद एक्स ग्रुप का भी है दोस्तों, वाई ग्रुप का भी है। बिल्कुल ध्यान से ये Table है आपकी, मैंने आ, सिपाही से लगाकर हवलदार की बताई। अभी मैं नायब सूबेदार और सूबेदार, सूबेदार मेजर साहब के ऊपर आता हूं, जिसमें दोनों ग्रुप का कैलकुलेशन है, उनकी लेंथ ऑफ सर्विस एक साइड्स में दिया है। OROP 1 जैसे नायब सूबेदार के लिए सीधे इसमें माइनस दिख रहा है और यहाँ आके सबका माइनस दिख रहा है, तो आप समझ सकते हो फिर आपको क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा, ये आप, आप खुद ही देख सकते हो। जिसका जहाँ फायदा है वो तो है, बाकी एक्सेल में सीधा है कि वो लोग घाटे में जा रहे हैं। ये सारी चीज़ है। सूबेदार मेजर का भी, ऑनरी लेफ्टिनेंट, ऑनरी कैप्टन का भी है। और जो ऑनरी लेफ्टिनेंट कैप्टन मैं आपको बता रहा हूँ 2016 के बाद, जो पहले वाले हैं उनको फायदा नहीं है, लेकिन 2016, 17, 18 और 30 जून 19 तक आए उन्हें काफी बड़ा एरियर मिलेगा, शायद तीन साढ़े तीन लाख एरियर मिलेगा, मैं ये कह रहा हूं। और क्योंकि वो 35,800 से हटाकर इकतालीस हजार समथिंग पे पहुंचा है, तो बेसिक पेंशन में इतना फर्क है।
लेकिन बात इस बात की है कि आपने 2018 को बेस ईयर रखा, लेकिन 2018 वालों को पिछले रेफरेंस पे ले गए। ये अनोमलीज थी, बहुत बड़ा गैप था जो आपने भरा, आपके दिमाग में आया, लेकिन ये नहीं आया कि आपको नायब सूबेदार और सूबेदार और सूबेदार मेजर की आपने बिल्कुल ही अनदेखी की और कोई भी चीज रिलायबल नहीं है, ना ही किसी फॉर्मूला के तहत सही फिट बैठती है, इसीलिए इसमें ये माइनस दिखा रहा है। ये दुर्भाग्य की बात है, लेकिन दोस्तों ये बात यहां थमेगी नहीं। यदि ऐसा होता है तो आगे भी किसी को कोई फायदा नहीं होगा। इसके लिए कोर्ट में जाने की तरह तैयारी हो या किसी भी तरीके से संगठित होना हो, हर एक अपना सैनिक संगठन कोर्ट में जाने के लिए बिल्कुल तैयार है। और बड़ा मुद्दा है कि प्रीमेचर को भी मिले और जो माइनस वाला फिगर है ये शर्मनाक है। आखिर जवानों और जेसीयू की OROP को कौन ले गया, आप समझ सकते हो। किसको ज़्यादा फायदा हो रहा है ये भी आप समझ सकते हो। पहले जब भी जितने मेरे व्यूवर्स हैं इस Table को समझें, अपनी कैलकुलेशन करें, अपनी चीज़ें पहले ठीक रखें, फिर एक आगे अपना कदम बढ़ाएं। सारे संगठित हों और अपने हक की लड़ाई के लिए खुद लड़ना होगा। धन्यवाद।